हेलो स्टुडेंट्स आज अपना जो टॉपिक है जिस्ते उपर आपा डिसकेशन करनी है वो है लीस्ट स्क्वार मैथड ता स्टुडेंट से लीस्ट स्क्वार मैथड दी हेल्प नाल अपां की करन जा रहे हैं इस दे नाल अपां स्ट्रेट लाइन ट्रेंड फिट करांगे उस उरिजनल डेटा हुंदा है उस उरिजनल डेटा वास्ते असी trendline find out कर देए हूँ ट्रेंड लाइन इस करके find out किती जान दिये है तान जो असी जड़ी forecasting कर सकी तान जो असी जड़ी यह future values है उननों predict कर सकी बना सकी ओर अपना plan बना सकी इस purpose दे लई सानु जेड़ा है trend lines draw करनीया पेंदियाने trend values calculate करनीया पेंदियाने और उसने लिए आज तो आनु असी least square method दी detail जेड़ी है वो provide करांगे असी least square method दा इस्तेमाल कर रहे हैं to fit linear trend असी linear trend नू fit करांगे यानि के straight line trend नू होने straight line trend क्या होंदा है इस दी क्या equation है ओके इस दे सारे बारे होना पा discussion करांगे हांजी भी students एस article एक numerical example है जिस दी help नाल तो आनु मैं सारा method explain करूंगा least square method तब सब तो पहला students तो आनु इस दी trend line है trend line दी जो equation है उसने बारे दासना so y hat is equal to a plus b x तब स्टोंट से थे a, b और x इस सब चीजां क्या आने देखो जी ता इसलिए मैं graph draw करूंगा ता इस side students नीचे जो सोडी horizontal axis है जो x axis आओ थे यसी time लेख रहे हैं और y axis लेख रहे हैं sales वाली यह values जी मैं आँ data दे रहे हैं 2001, 2, 2005 ते ओधे corresponding तो अनु उरिजिनल sales figures दे रहे हैं ने in crore rupees याणि के 2,145 crore दी sales है and so on ठीके ता ओधे यह sales दिया figures ने न ओधे आप लिखांगे done जी ता उन student जीड़ा equation लिखी गई है trend equation मैं ए दे ते focus करूंगा कि a ते b दा क्या मतलब है ता जिदो student उसी trend line लगाऊंगे न trend line जीड़ी होगी ओ या upward sloping होगी या downward sloping होगी हो सकदा ओ एक horizontal line भी हो सकदी है ठीक है दी ता let's suppose अपनी जीड़ी trend line है मन लो ओ ए वाली है upward sloping है ता होगी student तो अड़ी जीड़ी आवला हंदार है इन्होंसी point of region बोल देया है तब point of region ते ठीक है point of region ते जो तो अड़ी sale दी value है ठीक है जो तो अड़ी sale दी value है ओ एन्नी value है जी एन्नी ठीक है जी इन्होंसी intercept value भी कह सक देया और ओ ए शो करेगा यानिके जीड़ीया value है ए ए ने represent करनी है ता होड़ी थे एक ही शो कर रहे है तो ए शो कर रहे है value of sale जीड़ीया sale है यानिके estimated sale एकता है original sale दी value है तो अड़ी को ले original data दी ठीक है original data दी two thousand one दे corresponding forty five ठीक है क्रोड है original value है एक value हुंदी है जीड़ी कि तुस्सी trend equation दी help नल निकाल लोंगे ठीक जो value at origin है तो अड़ी ओ ए रिपर्जेंट करेगा ठीक है जी उस तो बाद b क्या चीज़ है बी दा basically मतलब a है अगर तुसी sale नूँ y नल शो कर रहे हूं और time नूँ तुसी x नल शो कर रहे हूं ता time दे वे change on दे नल तो अड़ी एड़ी sale आउट क्या change आ रही है उनो बी शो करेगा ठीक है उसनो बी शो करेगा यानि के very simple language बी क्या चीज़ है slope of trend line यानि के एड़ी b है ओ slope of trend line है यानि के ओधसंदी कोशिश करेगी कि जो तो यह values ने ठीक है ठीक है जी जिसनो असी slope of trend line भी कह दने है देखो स्वेंट से थे मैं किसमनो एग्जांपल दिनना let's suppose करो आ बड़ा years only 2001 है और ये बड़ा suppose 2002 है ता जो तुसी 2001 तो 2002 ते गए ठीक है ता हुन that is 2001 तो 2002 ते गए that is delta x ठीक है ता पहला 2001 ते डी x दी value सो n नहीं सिगी ठीक है कोई भी value ले लो उस तो 2002 ते पहुंची x दी value है और आवाली value है ता हुन आज़ी चीज है ये delta y है y देवे change आई है जेडी जैनिके sales change आई है ता हुन जेडी तो आज़ी b है b क्या चीज है delta y over delta x ठीक है ठीक है ता हुन जेडी ए change है ज्यादा भी आ सकती है मतलग के delta y होंता पहिना दखाया ये n भी हो सकदा सी ठीक है any change भी आ सकदी सी जे any आज़ी ता फिर line ने इस तरह जाना सी ता हुन ultimately जेडा delta y over delta x है याणिके जो b दी value है ओ slope नो decide करेगी trend line दी याणिके गरी simple language एडिसाइड करेगी कि तो अडिया trend values किस rate ते increase कर रही है ने done ता बाकी student दा x है ओ तो नो पता ही है कि x असी time नो ले रहे है time दा जो unit है उसनो ले रहे है थे ठीके ते जेडा y hat है जेडा a वाड़ा है ये साधिया trend values नो represent करेगा trend values नो ठीक है जी ता हुन important चीज student ए हुन दिया कि तुसी जेडिया ए values है इन निकाल लोंगे कि में मतलब like जो सोड़े कोड़े ए a दी value है b दी value है किस तरह आएगी ता ओधर ली student साधे कोड़े कोड़े नॉर्मल equations होनी आने normal equations इवे की sigma y is equal to na plus b sigma x से first equation होगी सोड़े कोड़े sigma xy a sigma x plus b x square sigma a equation 2 तो सी ना दोनो equations नो simultaneously solve करोंगे and you will get the value of a and b तो आनो a ते b दी value दा पता चल जएगा और जिदो तुसी a ते b दी value नूँ ठीक है find out कर लिया ता तुसी फिर why the idea values दी prediction कर सकते हो यानि के forecasting कर सकते हो ठीक है तो a student सारा system जड़ा सी use करना है गा और हुण मैं तो आनो a ही formula देना a ते b दी value निकाल लूँगा इस numerical वास्ते done तो इस numerical वास्ते सब तो पहला 30 sody sale है a sody y होगी यानि के मैं y assume कर लिया इस नूँ ठीक है जी clear a original values ने sale दिया original values done उस तो बाद तुसी क्या करना होंदा है x दी value निकालोंगे basically x क्या चीज है time new represent करेगा ता हुण तुसी कहोंगे कि time new ता ए भी represent हो रहे है ता देखो students असे ही ए वालिया figures नाल deal नहीं करांगे असी क्या करांगे time new ठीक है convert कर लांगे small units ते विच ठीक है ता देखो किस तरह कर रहे है उसी क्या करो इना सारिया values दे विचो कोई भी एक year of origin suppose कर लो let me 2003 new year of origin suppose कर रहे है कोई भी year भी एसी year of origin ले सकने है इच कोई problem वाली गल नहीं होंदी year of origin कोई भी ले आ जा सकता है it is up to you ठीक है जी ता नॉर्मली क्या हमदा students असी बिल्कुल center वाड़ा इस करके ला लने है क्योंकि उधना calculation थोड़ी easy हो जान दी है ता मैं 2003 new year of origin ले रहे होगा 2003 मेरा year of origin हो गया year of origin हुण मैं यह वाड़िया values ले विच्च हूँ year of origin लो माइनस करूंगा 2001 चो 2003 माइनस कीता माइनस 2 देन माइनस 1 आ गया देन 0 देन 1 देन 2 ता हुन students ultimately क्या होगा देखो मैं time नू in this way लेख लेया ठीक हुन चाहे में इना values ना answer निकाला ठीक है मेरे answer ते कोई impact नहीं आओगा मैं हुन इना values जगा ते एवल यह values यूज यूज करूंगा time वास्ते मेरा answer ते कोई impact नहीं आएगा ता इत्थे student जेड़ी क्या हो रहे है regression coefficient दी property apply हो रही है क्योंकि तो अनू सबनों याद होएगा तुसी सबने regression अगर पड constant number ता regression coefficient ते कोई impact नहीं पेंदा चिक है जी ता ओही property दी help असी लेके यह बड़ा काम कीता हैगा done चलो ताहूं student जदो सब्सक्राइब को X दी value आगी Y है ताहूं तुसी क्योंकि trend equation निकालनी है जो की आप आई तो आड़ी trend equation और ये trend equation जो दो main values ने A ते B जो सबनों required है done और A किस तरह मिलनेगी है normal equations दा इस्तमाल करके छीक है जिननों तुसी ये भी समझ सकते हो कि A एक formula है to obtain the value of A and B so sigma Y ता sigma Y students इस दा सम कर दो sigma Y A 300 आजेगा ठीक X दा सम 0 आगया अपने को ले done उस तो बात उसी क्या करो formula दी requirement है कि सोनू X ते Y दा सम भी चाहिए ता X ते Y दी multiply कर दो so this is X Y ता इस ओड़े कोल minus किन आ गया जी 90 फिर minus 56 देन 0 देन 46 देन 150 ठीक है जी ता इस दा भी students आपा total कर दांगे ठीक है sigma X Y दा total भी आपने को ले आजेगा ठीक उस तो बात student तुसी क्या करो आपनी हो requirement कि X square दी ता X square निकाल दो 4 minus 2 दा square 4 then 1 then 0 then 1 then 4 ता हुँ दिदिया students आपने को ले आजेगा जी ठीक है और A वालिया values जेडिया ने X square sigma वो आपने को ले आजेगा जी ठीक है 10 ता ये वालिया values आजेगा ता हुँ तुसी क्या करना है यह थे values पुट करो so sigma Y the value जो है that is 300 है N दा मतलब हुदा students number of years 1, 2, 3, 4, 5 साड़कोल 5 years ने ता 5 A हो गया plus B sigma X, sigma X साड़कोल 0 है ता 0 into B ता ultimately student से सब कुछ 0 हो जुगा ठीक है ता इतनों लेख लो मैं पर एक बार लेखूंगा यह थीक है उस बाद sigma X Y that is students आपने को 50 है A sigma X, A as it is sigma X दी value 0 है अपने को ले उस बाद B X square sigma ओ 10 है ता ultimately students 10 B I equation 1 है, I equation 2 है जदो तुसी students दोनों equations नो solve करोंगे सो अड़े कोल A दी value आएगी जो की मेरे कोल आ रही है 60 और B दी value आ रही है 5 So in this way students मैं A ते B दी value नो find out कर लेया trend equation वास्ते यानि कि हो जड़े मेरी trend equation आ ना वा बन चुकी है Y cap is equal to A मेरे कोल है 60 plus B दी value है 5 into X तो students A मेरी trend equation आ गी चीक है और trend equation नो मैं normal equations विछ values put up करके निकाल लेया चीक है जी ता हो students मैं तो अनुँ सखाऊंगा trend values क्या हो दिया ने तो लाओ students trend values basically Y hat किसनों represent कर दा है trend values नों ही represent कर दा है trend values ठीक है जी आंगे on the basis of this ठीक है जी जीडियां a ते b जीडियां जीडियां values ऐसी equation दे थो find out किते एना थे basis ते जीडिक्ट करांगे कि X दीडियां values क्या हो sorry Y दीडियां values क्या हो सख़ादे ते के जो वह सी estimate कीती है on the basis of this equation, वो 50 बन दिये, और next value students, 60 plus 5, फिर minus 1, वो आएगी जी 55, next value आएगी 60, ठीक है, उस तो next student 65, next आएगी 70, ताहुन तुसी students notice कीता होगा, अपनी BD value, अपनी BD value है, that is 5, तह तो साफ clear हो रहे है, कि साड़ा, जिड़ा, क्योंकि BD value सी 5, वो positive सी, it means कि सोड़ियां trend values जिड़ियांने, वो 55, नाल की कर रहे हैंने, increase कर रहे हैंने, यानि कि जो rate of increase है, that is 5, ताहुन हर साल, हर value, 5 नाल ये increase करेगी, 50 तो 55, then 60, then 65, then 70, why, because, असी linear trend नाल deal कर रहे हैं, और linear trend दी सब तो important, जिड़ी खासित होंदी है, जो trend values ने, ओ constant number नाल change होगी हैं, constant number नाल, यहां ता constant number नाल increase होगी हैं, यहां constant number नाल decrease होगी हैं, और लगा ओ constant number है, ओ सानू बीदी value 10 दी है, जिमें कि साधे को 5 है, ठीक, एरर, basically student, error क्या चीज है, error सोड़े कोल जीड़ी original value है ना, उस दे विच्चो तुसी trend value minus कर दो, so this is the original value, ए original value है, ए सोड़े कोल क्या है, ए trend value है, original value जो trend value minus कर दोंगे, तो आनू जो difference हाएगा, ओ basically error हों दिये, error दा मतलब यह है, देखो, जिवे 45 चो किन्ना minus करों तुसी 50, ता minus 5 आ गया, it means किन्ने दी error है, minus 5 दी, error दा मतलब कि भई, सोड़े ड़ा estimate है, ओ original value तो differ कर रहे है, ठीक है, minus दा मतलब यह है, कि सोड़े थेड़ी estimation होई यह, that is क्या होई है students, कि तुसी over estimate कीता, done, ता देखो, original value 45 से estimate आया 50, it means 5 नल over estimate हो गया, अगे students, original value 56, estimated value is 55, 1 आ गया, plus 10, it means यह थे क्या होई है, यह थे underestimation होई है, फिर next value 78 है दी, एदर ले पासे किन है, 60 है, ता difference है इस किन है दी, 18, ओस तो बाद students 46 है, value, इस side 65 है, ता अपने को ले, 19, ठीक, यह थे minus आउगा दी, 19, done, आज 75 चो 70 minus किते, plus 5, ठीक है दी, ता हुँ students एक चीज़ दी, खासियत, जड़ी सब तो important है, इस method दी, कि जो सुड़ा error दा sum आना, जो sum of errors है, जो sum of errors है, ओई zero ही आएगा, खीक है, यानि कि error, असी e ना represent कर देंगा, ओदा sum जो है, हमेशा जीरो आएगा, चाहे करके देख लो, students, यह जीरो आ रहे है, linear trend देविट, जो sum of errors है, ओई zero होएगा, देखो, तो अड़ी को original values है, जो total है, that is 300, अगर तुसी जड़ी या estimated values है, अगर उना दा भी total लगाऊंगे, ओ भी 300 ही आएगा, जानी के सेम आएगा, एक खासियत है, linear trend दी, छीक, linear trend नो जो आपा फिट कर दिया, तो दा method दा नाम है least square, तो ओधी student जेड़ी छोटी जी discussion है, कि नो least square क्यों कहन दिया है, वगेरा, हाँ ना, ओधी discussion में होनी तो आजना शेयर करूँगा, एक वर आपाई numerical, एक वर कर लिए सारा, ठीक है धी, तो student से एए error आगी, जहाँ sometime इनो fluctuations भी कहाँ देने, ठीक है हो सारा मैं, तो आजे सामने निकालता, यहां sometime ना एक word बोले जानदा है, कि eliminate the trend, trend नो eliminate कर दो, तो ओधो भी तुसी आ ही चीज़ करनी है, ठीक है यह trend नो eliminate करना है, it means original values चो trend values minus कर दो, it means trend eliminate हो जेगा, जो trend eliminate हो गया, तो जेड़े सोड़े को यह चीज़ा हो ने नो residuals भी कहन दे है, और यह residuals की दी वज़ा करके हो सक दे है, cyclical fluctuation दी वज़ा करके, ठीक है जी, यह चीज़ा है, यह irregular जेड़ियां variations हो ने ने उना दी वज़ा करके यह आ सक दे है, ठीक है, ता हुन students, एक चीज जेड़े विच अन्दी जेड़ी, that is prediction, कि यह सी prediction कर सक दे है, तो देखो जी prediction के में हुन दिया, students, लाओ जी, मानलो स्पोस्तो आनू पेपर्च कोश्चन आ गया जी, ओ पुछ दे है कि सानू जी 2005 अना हुन, ओ कैन गे, predict ठीक है जी, sale for 2010, कि 2010 दी sale predict करो, कि 2010 चिकनी sale हो सक द तो उदेली student तुसी क्या करना है, अपनी trend equation चक लेनी है, trend equation चक ली, ठीक है, ओके जी, आँ trend equation पेख कर ली, होन क्या करना है, तुसी year of estimate, year of estimate, यानि के जिस year दा तुसी estimate लगाना है, जिस year वास्ते value predict करनी है, 2010, वो चो माइनस कर दो, year of origin, जो सोड़ा origin मन्या होया है तुसी, तो student जो मन्या है, वो ही लो, 2003 है, तो यह से 2003, difference लेलो students, किन आगया 7, तो बेसिकली सोड़ी x दी value है, तो यह थे put कर दो, वो 7 यह थे put कर दो, 60 plus 5 into 7, ठीक है, तो यह student सोड़ी को 95 हा गया, it means 2010 दी जो predicted sale हा, जो predicted value है, ओ 95 हा, in this way, आपान least square method देनाल, future values नो predict कर सक देया, ओके, और यह काफी अच्छा method है, prediction दा, ठीक है जी, ओके, तो एक clarity होगी students, तो यह था चलो prediction हो गया, ठीक है जी, होड sometimes students उन्हों होर की question पुछे जा सक देया, इस ना related, ठीक है जी, ता year of estimates, जिस देले ही तुसी estimate करना, उन्हों हमेशा उपर रखो, ओदे चो year of region minus करो, जो difference आ गया, उन्हों x दी जगाते पुट कर दो, trend equation, देविच, you will get the, मतलब value of क्या भी, estimated value, ठीक है, चलो, ता हुण students एक जड़ी होर ची दसनी हैगी है, कि sometime तुसी क्या कर देयो, sometime तो अन्हों कहन देया, कि like क्या करो, कि जड़ी monthly या, कहनगे yearly change, ठीक है, तो अन्हों कहनगे कि yearly change दसो भी क्या है, yearly change, या yearly change या increment, ता student जिवे में तो आटे सामने question कीता है, ता मेरे question देड़ा, मेरा X है न, ओ, X दी जड़ी value है, ओ, one unit, one year दे equal है, ता it means, हुण, जड़ी मेरी B दी value आऊगी न, that is 5Y होई है, या निके ज़े अपने डेटे सामना देखे ता 5 करोड, ता it means, मेरी yearly change 5 करोड है, ओ, यह थो भी पता चल दिये देखो, 2001 दे विच 50, 2002 दे विच 55, इट में जो yearly increment हो रहा हो, B दस है कि, B दी value, ठीक है, बट, अगर तो अड़ा, X दिया values, X दी value, दा one unit, one year दो रिप्रेजेंट कर रहा है ता, ता B दी values होड़ा, yearly increment, यह yearly change शो कर दिये, अगर तुसी monthly change शो करनी है, monthly change, ता students क्या करो, B नो 12 ते divide कर दो, you will get the monthly change, ठीक है, ता तुसी monthly change find out कर लोंगे, ठीक, जो quarterly change ता B, ठीक है, divided by 4, ता students से एक चीज हमेशा याद रखनी है, कि जो सोड़ी B दी value है न, ओ, जो B दी value है, उदी खासियत है, ओ, ओस वक्त ही yearly change शो करेगी, अगर सोड़ा X, दा one unit, one year दे बराबर है, एक mind चे रखना है तुसी, ठीक है जी, चलो, ता होन students तो आनूं, एक चीज जड़ी हैगी है, हो और दसूंगा मैं, उस तो बाद आपना, तो आनूं यह दसांगे कि, लाइक ड़ बारे मैं दसूंगा, ता लाओ जी students एक चीज जड़ी तो आनूं है दसनियाने, ओ दसनिया मैं, लाइक एक हों दिया है, साड़े को ले annual trend equation, ठीक है, annual trend equation, ता student जो तो आड़े सामने मैं ए बनाई हैगी है, trend equation, वाई है hat is equal to 60 plus 5x, ए annual trend equation ही है, क्योंकि मेरे को लेड़ा x है वो दा one unit, one year दे इक कोला, ठीक है जी, ता एक student सोर एड़ा y hat है, यहाँ y cap दा मतलब पता की है, कि यह estimated value नूं represent करदा, ठीक है, यानि के trend values नूं, जे तुसी annual trend equation निकाल, आ सारी, monthly trend equation निकालनी है, ता कि मैं निकलेगी, monthly trend equation, ता उधरली students क्या होएगा, जेडी, तोड़ी a दी value और 12 ते ड्वाइड हो जेगी, और फिर एक हुंता सोर को b ते x, ठीक है दी, ओ 144 ते ड्वाइड, क्योंकि b लेड़ी 12 है, x लेड़ी 12 है, ओके, so that's why 144, 12 into 12, ठीक है, ता in this way, तो सी monthly trend equation, इस formulae through ले सकने हूँ, convert कर सकने हूँ, ठीक है, तो एक student important चीज होर दास्तिया मैं तो आनू, like, और ओ है, जिस तरहां दूसरी एक question solve कर रहे हूँ, ठीक है, इस question देवे, जेडी अपनी trend equation है, ओ ए वाली है, ठीक, जेडी ये trend equation आपा calculate कीती ना students, y is equal to 60 plus 5x, ता ये equation जेडी आपा find out कीती ना, एदा लड़ा year of origin है, ठीक, ओ 2003 है, sometime तो आनू पदा की कहनेंगे, की जी year of origin change कर दो, ठीक, let me know क्या जांदा है, मैं इस question चे, suppose करो की मैं year of origin change करना है, और, जेडा मेरा new year of origin है, new year of, जो मैं new assume करना चाहने है, और मालो 2001 है students हो, 2001, ठीक, यानि के, 2003 year of origin लई, मेरको ये trend equation है, अगर मेरा year of origin 2001 होए, ता trend equation किस तरह change होएगी, और में सुन दस रहे हैं, तला उस students होदे लिए आ चीज़ करनी हों दिये, y is equal to a, plus b, x plus k, ता होने थे students k की चीज़ है, k देखो, मैं k दी वैलो दसना क्या है, k है, जेडा सोड़ा new year of origin है, new year of origin, तुसी ओदे विचो minus कर दो, जेडा old year of origin है, जो तुसी पहला तो suppose कीता हुए है, होने अपना new year of origin केड़ है, 2001, old year of origin केड़ है, 2003, क्योंकि मैं new आ मन रहे हैं, होन 2001 दे नाल में उबना रहे हैं, ता 2001 new year of origin, ठीक है, 2001 minus 2003, result किन आया students, minus 2, ता होन के दी वैलो minus 2 आगी, it means y cap is equal to 60 plus 5 x minus 2, ता होन मैं k दी वैलो minus 2 पुट करती, होन क्या होया, y cap is equal to 60 plus 5 x minus 10, क्योंकि 5 into 2, 10, ता y cap is equal to, आ 10 minus हो गया, plus 50 x, oh sorry, 50 plus 5 x, ता A equation बनगी students, 2000, one year of origin नाल, what is the change, देखो B दी वैलो जो कोई change नहीं आया, year of origin चेंज हों दे नाल, B दी वैलो ते कोई change नहीं है, change क्या होया, A, A दी वैलो चेंज होगी, ता होन students, recall करो, starting ते में तो अनू किया खैसी, कि जड़ी A दी वैल्यू है ना, ओ की है, value at the origin, that means यह आपा origin चेंज करांगे, ता value भी चेंज होगी, so that's why value चेंज होगी, होन students, अगर in case, तो सी मालो दो अलग अलग student, अलग अलग year of original questions अलग कर रहे है, तो अनू अधी A दी वैल्यू मैच नहीं करोगी, क्योंकि A दी वैल्यू जेड़ी होँदी है, ओ value at the origin होँदी है, जे मेरा year of original 2001 है, और एक हो student है, ओ 2005 नहीं कर रहे है, तो ultimately ये साढ़े year of original ही change होगे, तो A दी वैल्यू भी change होएगी, तो A प्लीज माइट च रखना हैगा, तो अनू student स्में तो नू जेड़ी main information है, ओदे बारे दास्ता है, तो ओ student basically क्या है, ओदा मैं थोड़ा hint पहला तो नू बोर्ड ते प्रवाइड करदा, तो basically student जेड़ा ये least square method है न, ये पता किस तरह वर्क कर दे दी, इदल ही अपा थोड़ा जा, खोड़ा space ले लिए, क्योंकि हों student तुसी सारा, मतलव लाई के इसनों जान चुक्के हूँ, कि ये दी working के में हो रही है, अपा के में values निकाल लियाने, देखो, एथे students time आजेगा, ठीक, एथे सोड़े को जो values ने, ठीक है, why, मतलव जो साड़े को ले, sale है, sale the value, the students क्या होंदा है, सब तो पहला original data plot करो तुसी, original data, मानलो original data plot हो गया, जी in this way plot हो गया, मानलो, ठीक है, जी in this way plot हो गया, ये original data है, और आज सारे ये values ने, original values ठीक है, मानलो suppose आज ही 2001 है, आ 2002 है, आ 2003, 2004, then students 2005 बस है ना बहुत हो चलो, ठीक है, और इस दी value थोड़ी जी आप पाना, एथे ले लिए, ठीक है जी, तर student से ही है, ये साड़े कोल suppose करो original data, असी हुन trend line find out करनी है, और trend line दे लेए, साड़े आ equation है, y cap is equal to a plus b x, ठीक है जी, y cap दियाँ values नो plot करोंगे, सो ठीक हो trend line आ जोगी, तर student साड़ी effort पता क्या हुन दी है, least square method दी effort क्या हुन दी है, कि in such a way, in such a way, a ते b दी value ऐसी find out कर दे हैं, कि जो trend values ने, और मैं trend values student जान के लगाँँगा, ऐस तरह लगा रहे हैं trend values, तरह आ trend values ने मेरी आ, आ मानलो मेरी trend line है, ठीक है, क्योंकि देखो, आ मेरी original value है, आ केड़ी value है, ए trend value है, आ मेरी original value, आ वाली trend value, आ original आ trend value, आ original, आ trend value, आ original आ trend value, ठीक है, ताहुन students, जेडी सोडी trend value है जेडी original value हो चेड़ा gap है असे उन्हों error बोल दें है क्या बोल दें error ताहुने थे देखो student से first value है ए error 1 है और a जेडी value है error 2 होगी और एड़ी आवड़ा gap है ठीक एड़र 3 होगी और आवड़ा gap error 4 और आवड़ा gap है error 5 ता स्टुएंट साधी कोशिश की हुँदी किडिया line अने ड्रॉ कीती है असी trend line जो की इना equation इस equation दे basis दे ड्रॉ कीती है ठीक और ए equation trend lines की दे basis दे ए ते बी असी ए ते बी दिया values इन सचा वे calculate करनिया हों दियाने कि जिडिया आँ errors आ रही है ने ना errors आ रही है जिडिया errors आ रही है ने इना सारिया errors दागा sum है यानि के e1 plus e2 and so on plus e5 इना सारिया errors दागा sum है ओ जिरो हो जे क्योंकि student देखो एथे trend value जादा है original value cut है यानि के एथे answer किया जेगा negative ए negative value आगी एथे positive आगया then again negative एजिया values आ sum है it should be zero ठीक sum of error sum of errors जीरो होना चाहिए यानि के जो e the total है it should be zero ठीक है जी ते एक students होर एक होर null property add कर दें है e square कर दो होने डिया errors ने उनना स्क्वार कर दो ते फिर उनना दा sum करो ओ लीस्ट होना चाहिए ठीक है sum of error zero ते errors दे square दा sum least होना चाहिए ठीक है जी इससे इसे वज़ा करके इस method नों least square method बोला जान दा है क्योंकि ये दोनों properties से based है अगर student sum of error zero होएगा ता ओदे error से square दा sum least होएगा least दा मतलब पता students की होंदा है कि तुसी होन y दे विचो y cap minus कर रहे हो क्योंकि e दा मतलब ही यह है error दा मतलब ही y दे विचो y cap minus करने है होन y दे विचो y cap minus करके जो figures आनगे हैं उनना square कर दो उनना सोड़े को e दा square आएगा फिर तुसी क्या करो उनना sum कर दो और least आएगा यह दे least दा मतलब student से ही है कि तुसी y cap दी जगा थे अगर कोई whole values लाओंगे ठीक और उनना sum करोंगे ओ sum जो y cap दिया values लाओंगे ज़्यादा आएगा मतलब कि जो difference दा square है अगर तुसी दे trend values नहीं लाओंगे यानि कि कोई whole method ना values find out करके fit करोंगे ता ओ sum least नहीं आएगा ओ वज़ेगा ठीक है ता इस वज़ा करके students एनो least square method कहनदे है यानि कि method जदो यह line draw करोंगा जिड़ी line की a ते b दे basis ते draw हो नहीं है ओ a ते b दिया values in such a way असी calculate करांगे कि बाई original values ते trend values जो difference है for all values उनना sum है that must be equal to क्या भी 0 ठीक है जी ता आज student हैगा for all least square method ठीक है जी ता student data मैं question तो आड़े सामने हुने ही solve की ता मैं हुनो नहीं graphically plot करूँगा ता इस side मैं time लेख लिया student से side मैं sale लेख लिया जो मेरी in croads रूपीज है ठीक है जी ता आज student तो यदे सामने जो values आई है या ने यह सोड़ा original data है original data, ठीक है, 2001 दे corresponding 45 value है, 2002 दे corresponding 56 and so on, ठीक है, ता उस्तो बाद students असी क्या कीता, उस्तो बाद असी कीता, डिड़ा सोड़ा, trend line, जिन्हों आप आँ trend equation दे basis दे draw कीता, तो ओ, आँ trend line लागी, students देखो, ठीक है, यानि के, 2001 दे corresponding 50, 2002 दे corresponding 55, then 60, then 65, then 70, ठीक है, ता हूं student, जेडी तुसी अगर notice करों, ता आ थोड़ी error है basically, this is the error, 50 to 45, जो एडिफरेंस है, that is error, एथे भी 56 ते 55, एए error आगी, एथे 78 ते 65 दा जो gap है, एए error है, 65 ते 46 दा जो gap है, that is error, 75 ते जो 70 दा gap है, that is error, और error निकल दी के में है, original value चों, trend value minus करके, यानि के original minus trend value, ता हूं student जेडिया है, कुछ values on गया, कुछ values positive on गया, कुछ negative on गया, और 0 भी आ सक दियाने, बट, important चीज किये कि ना सब दा जो sum है, ठीक, ओ 0 आएगा, एही इस method दी खासियत है, कि sum of errors must be equal to 0, ठीक, अगर sum of errors equal to 0 है, then errors दे square दा जो sum है, ओ least आएगा, ओ थो इस method दा नाम है, least square method, बाकी students देने derivation हों दी है, ओ तो अनू, मतलव like, हार classes जदो भी आएगी, ता मतलव, अपा तो अनू से खाम आँगे, ठीक है जी, कि एड़ी A थे B दी value है, ओ इस in such a way असी calculate कर देया, कि भाई, sum of error equal to 0 आए, ते जो sum of error दा square है, ओ लीस्ट आए, असी ओ प्रापर्टी दे basis दे ही A थे B नू, estimate कर देया, done, ता A students, हुण देखो जी, अगर माल लो तुसी interested on 2007 दी value निकालनी है, ता graph तो कि में निकाली जा सकती है, A line ने, trend line, जेड़ी A line ने, trend line, एनों तुसी produce कर दो, अग्गे तक produce कर दो, produce कर ले students है तक, ता एथो तुसी line draw करो, ठीक है, आ रहे थे, अपने आप, तो उन्हों पता चल जेगा, ठीक है, इस line नों produce करके, जिस year दी value तुसी find out करनी है, graph दो पर in this way तुसी find out कर सकते हैं, ठीक, ता A, C, student, least square method, मेरी कोशिश है सी की, तुसी numerical दे, नाल, नाल, थोड़ा जा, एदा basic भी सिखों की केमे काम कर दा है, ठीक है, में लिया line जेड़ी draw हों दी है, इन सच आवे draw हों दी है, कि जो एदा original values तो gap create हों दा है, ओ सारे gap, जिनियावी values लेजे में, A gap होया, A gap होया, A gap, A gap, A gap, इनने सारे gaps, दा जो sum है, that must be equal to zero, आचीज, ते मैं वार वार focus कर रहे है, एचीज है, तब बाकी students numerical ने, तो रहों एक छोटी जी guidance देती होगी कि तुसे नो के में solve करना है, ता, thank you be students, इस lecture बास ते, thank you be.